नमस्कार दोस्तों, मैं सचिन KASIYAN एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने S KASIYAN YouTube चैनल पर। तो दोस्तों, आप तो जानते ही हैं कि आज 24 अप्रैल 2019 है। आज जो CTET का 2018 में एग्ज़ाम हुआ था तो उस पर कुछ आपत्तियां जताई गई थी, ठीक है। कोर्ट में केस दर्ज कराया गया था। वो कोर्ट केस क्या था, क्यों दर्ज कराया गया था, इस पर दोस्तों मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। अगर आप नहीं जानते तो उसका लिंक दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जिससे आप देख सकते हैं कि कोर्ट केस क्यों दर्ज कराया गया था। तो दोस्तों, पेपर वन में तीन क्वेश्चन थे हमारे जिन पे कोर्ट केस दर्ज कराया गया था, ठीक है। वो भी अभी मैं आपको अभी थोड़ी देर में दिखा दूंगा वो तीन क्वेश्चन कौन से हैं और दोस्तों उन पे क्यों केस दर्ज कराया गया है, ठीक है। उसके लिए भी मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उस वीडियो को देख लेना। उसमें मैंने बताया कि CBSE का आंसर किस प्रकार से गलत हो सकता है और क्यों छात्रों ने उस पर आपत्ति दर्ज कराई है। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हमें कोर्ट के अंदर जाने की अनुमति नहीं है। कोर्ट के अंदर केवल वही छात्र जा सकते हैं जो 20 अभ्यर्थी थे जिन्होंने कोर्ट केस दर्ज कराया गया था, और इस केस से संबंधित जो अन्य कोई भी लोग हैं वो केवल जा सकते हैं। और दोस्तों, ये सुनवाई है 12 बजे से लेकर 2 बजे तक चलेगी। अब इसका टाइम खत्म हो चुका है, लेकिन अभी कोई फैसला फिलहाल अभी कोई अपडेट नहीं आया है। जल्द ही कोई अपडेट निकल के आएगा, आपको सूचित कर दिया जाएगा। इसलिए दोस्तों, आप हमारे चैनल को Subscribe करके रख सकते हैं। जैसे ही कोई अपडेट निकल के आता है आज शाम तक हम आपको सूचित कर देंगे। शाम तक दोस्तों डेफिनेटली कोई ना कोई फैसला जरूर निकल के आ जाएगा। और दोस्तों, जैसा ही कोई भी कोर्ट अगर फैसला करता है, जो भी हमारा फैसला आता है कोर्ट के द्वारा, ठीक है, आप उसे खुद से कैसे चेक कर सकते हैं और वो क्या फैसला आया है वो सारा प्रोसेस मैं आपको थोड़ी देर में बता दूंगा। जैसे ही कोर्ट का कोई फैसला आता है और जैसे ही दिल्ली हाई कोर्ट पे अपडेट किया जाता है उस फैसले को, वैसे ही मैं आपको तुरंत एक वीडियो बना के, सेपरेट वीडियो बना के बता दूंगा कि किस तरह से आप कोर्ट केस नंबर के द्वारा उस कोर्ट के फैसले को जान सकते हैं खुद अपने घर पे बैठे। और दोस्तों, जितना भी प्रोसेस है सारा ही जो दिल्ली हाई कोर्ट की वेबसाइट है उसे उस पर ही चलेगा। उस दिल्ली हाई कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे किस तरह से आपको कोर्ट केस नंबर डालना है, किस तरह से सर्च करना है और किस तरह से उसका पीडीएफ डाउनलोड करना है कोर्ट के फैसले का, सारा प्रोसेस मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिंपल तरीके से बता दूंगा। और दोस्तों, साथ ही साथ कोर्ट केस का क्या फैसला आता है, कोर्ट केस से संबंधित CTET 2018 का जो कोर्ट केस से संबंधित हुआ है उसके हर खबर से आपको अपडेट रखा जाएगा। हर खबर से आपको अपडेट रखा जाएगा कि क्या फैसला आया, क्यों फैसला आया। इसलिए दोस्तों आप हमारे चैनल को Subscribe करना मत भूलना। अब जैसे कि दोस्तों आप जानते ही हैं, आज केवल पेपर वन, वैसे तो पेपर टू पे भी बवाल चल रहा था कुछ क्वेश्चंस को लेके, लेकिन आज जो कोर्ट में केस है जिस पे सुनवाई चल रही है वो पेपर वन के लिए चल रही है। पेपर वन में हमारे तीन क्वेश्चन है, ठीक है, जिन पे बवाल चल रहा है। मतलब कि जो CBSE ने फाइनल आंसर की में उसके आंसर बताए हैं उससे सेटिस्फाई नहीं है, सभी स्टूडेंट सेटिस्फाई नहीं है उससे, ठीक है। तो उन्हीं में से 20 अभ्यर्थियों ने कोर्ट में याचिका दर्ज कराई थी कि जो इसके CBSE द्वारा जो फाइनल आंसर आए थे, ठीक है, उससे हम सेटिस्फाई नहीं है, वो ठीक नहीं हो सकते।
और दोस्तों वो क्यों नहीं ठीक हो सकते, सभी दस्तावेज सभी सबूत को लेकर, और जितने भी दोस्तों ये सबूत इकट्ठे गए हैं, दस्तावेज इकट्ठे करे गए हैं कि वो क्वेश्चन क्यों नहीं सही हो सकते, ये सभी एनसीईआरटी के माध्यम से करे गए हैं, क्योंकि जो भी फैसला होगा दोस्तों जो एनसीईआरटी में बताया गया है उसके हित में ही फैसला जाएगा। तो सारे दस्तावेज लेकर हमारे वकील और वो 20 अभ्यर्थी कोर्ट में प्रस्तुत हैं फिलहाल के लिए। अभी देखते हैं थोड़ी देर में क्या फैसला आएगा, शाम को जरूर, शाम तक जरूर दोस्तों आपको अपडेट कर। दोस्तों जो वो तीन सवाल थे उसमें से पहला सवाल ये, महिलाएं पुरुषों की तुलना में कमज़ोर हैं, यह एक डैश है। तो दोस्तों इसमें जो सीबीएसई द्वारा जो हमारा आंसर दिया गया था फाइनल आंसर की में, वो ऑप्शन नंबर चार दिया गया था जो कि मिथक था। लेकिन इस पर जब कोर्ट में केस दर्ज कराया गया और जो एनसीईआरटी के एनसीईआरटी के माध्यम से जो पुख्ता सबूत इकट्ठे किए गए हैं दोस्तों, तो वो क्या दर्शाते हैं, वो दर्शाते हैं वो दर्शाते हैं कि इसका सही आंसर क्या है हमारा ऑप्शन नंबर दो सही है, रूढ़िबद्ध धारणा। महिलाएं पुरुषों की तुलना में कमजोर है, यह एक रूढ़िबद्ध धारणा है। तो इसका सही आंसर ये होना चाहिए, इसलिए कोर्ट में केस दर्ज कराया गया है। लेकिन जो सीबीएसई द्वारा कोर्ट जो आंसर इसका दिखाया गया है वो दिखाया गया दोस्तों ऑप्शन नंबर चार मिथक। अगला अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नीचे दिए गए शब्दों में से सरित शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा नहीं है? मतलब कि जो सरित शब्द है इससे मिलता जुलता शब्द कौन सा नहीं है? तो इसमें जो दोस्तों सीबीएसई द्वारा जो फाइनल आंसर की में जो आंसर दिया गया था वो था ऑप्शन नंबर तीन प्रवाह। लेकिन इस पे भी केस किया गया, मतलब इस पे भी मतलब जो इसका आंसर दिया गया सीबीएसई द्वारा उससे भी छात्र सेटिस्फाई नहीं थे। तो दोस्तों इसका सही आंसर छात्रों द्वारा जो बताया गया वो है जयमाला। इस पर भी याचिका दर्ज कराई गई है। तो सीबीएसई द्वारा दिया गया था इसका ऑप्शन नंबर तीन प्रवाह, लेकिन छात्र यह मानते कि इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक जो कि है जयमाला। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the founder of structural grammar was. तो जो इसका सीबीएसई की फाइनल आंसर की में आया था वो ऑप्शन नंबर तीन इसका फाइनल आंसर की में आया था, लेकिन जिस पे याचिका कराई गई है वो है दोस्तों नंबर दो हमारा चोम्स्की, इसका सही आंसर बताया गया है, इसलिए इस पर याचिका दर्ज कराई गई है। तो दोस्तों इस पे इनके तो दोस्तों जो सीबीएसई की फाइनल आंसर की में जो आंसर आए थे, ठीक है, वो किस प्रकार से सही नहीं है, क्यों सही नहीं है, इस पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, चाहे तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए यही अपडेट था, जैसे कोई आगे अपडेट निकल के आता है आपको सूचित कर दिया जाएगा। धन्यवाद।